हेलो एवरीवन, मैं आकांक्षा। आज मैं हेल्दी रेसिपी लेकर के आई हूँ पालक अप्पे। तो चलिए बिना डिले के इस रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। एक बड़ा सा बॉल लिए हैं, उसमें एक कप सूजी डालेंगे, हाफ़ कप दही डालेंगे। दही फ्रेश लीजिएगा, खट्टी ना हो, इससे टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। इसमें डालेंगे वन फोर्थ कप ग्रेट किया हुआ गाजर, वन फोर्थ ही ग्रेट किया हुआ पत्ता गोभी। वेजिटेबल अपने पसंद से जो भी डालना चाहें आप डाल सकते हैं। ग्रेट किया हुआ शिमला मिर्च, तीखा अपने हिसाब से हरी मिर्च डालिएगा। तो मैं अपने हिसाब से दो डाली हूँ, लेकिन मैं थोड़ा सा हटा दी हूँ। फिर वन फोर्थ कप ग्रेट किया हुआ पनीर डालेंगे। आप पनीर भी डाल सकते हैं, आलू भी ग्रेट किया हुआ डाल सकते हैं, बॉयल आलू जो होता है वो भी डाल सकते हैं। स्वाद के अनुसार इसमें सॉल्ट डालेंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। पालक का प्यूरी जो रेडी किए थे अब इसमें थोड़ा थोड़ा मिलाते हुए मिक्स करेंगे, एक बार में मिक्स नहीं करेंगे। तो इस तरीके से मिक्स करते जाएँगे। और जार में भी जो बचा रहता है उसमें पानी डाल करके उसे भी ले लेंगे। अभी बैटर थिक लग रहा था तो मैं क्या की हूँ कि जिस जार में प्यूरी निकाली हूँ उसी में ही पानी डाल करके फिर से मैं निकाल ली हूँ बैटर में डालने के लिए। बैटर आपका ना ज़्यादा थिक होना चाहिए ना लिक्विडी होना चाहिए। देखिए इस तरह का कंसिस्टेंसी होना चाहिए। 10 से 15 मिनट के लिए इसे ढक करके छोड़ देते हैं। तो 15 मिनट हो गए हैं, अब मैं चेक कर लेती हूँ। तो मैं मिक्स करके देख ले रही हूँ तो ये कंसिस्टेंसी हमारा ठीक है। इससे ज़्यादा इसमें हम पानी अब नहीं डालेंगे। वन फोर टी स्पून मैं मिर्च पाउडर डाल रही हूँ, क्योंकि मैं हरी मिर्च भी डाली हूँ, तो आप जितना तीखा पसंद करते उस हिसाब से डालें। वन फोर टी स्पून मैं पाव भाजी मसाला इसमें डाल रही हूँ। पाव भाजी मसाला आप इसमें ज़रूर डालें, इससे टेस्ट बहुत अच्छी आती है। स्वाद के अनुसार इसमें नमक डालेंगे। नमक आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा जैसे देखें, एक बार टेस्ट ज़रूर कर लीजिए डालने समय कि मैं इसमें सही डाली हूँ या नहीं। फिर इसमें मिक्स कर लेंगे।
प्याज को ही मैं बारीक चॉप कर ली हूँ। सबसे लास्ट में प्याज इसलिए डाल रही हूँ कि इससे क्या होगा कि जब अप्पे बनाएँगे ना तो प्याज का क्रंचनेस आएगा। तो मैं इसलिए सबसे लास्ट में डाल रही हूँ। आप इसे ऐसे ही कीजिएगा। इसे भी मिक्स कर लेंगे। सबसे लास्ट में बेकिंग पाउडर डालेंगे तो वन फोर्थ टी स्पून मैं डाल रही हूँ। और इसमें जो पालक का ही पानी बचा हुआ था, उससे ही इसमें डालकर एक्टिवेट करेंगे और इसे मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद ना ये बहुत जल्दी फ्लफ़ी हो जाता है। ये देखिए तो अच्छे से मैं मिक्स कर ली हूँ। तो चलिए इसके अप्पे बना लेते हैं। गरम अप्पे पैन में थोड़ा थोड़ा ऑयल डालेंगे, थोड़ा राई डाल देंगे और इसे चटकने तक छोड़ देंगे। लो फ्लेम पे ही इसे पकाएँगे। तीन से चार मिनट के लिए इसे ढक करके छोड़ देंगे। तो तीन से चार मिनट हो गए हैं। अब मैं अप्पे पे ऑयल लगा दूँगी और इसे पलट लेंगे। सेकेंड तरफ़ से भी अप्पे को पलट लिए हैं, इसे ढककर इस साइड से भी पका लेंगे। दोनों साइड से अप्पे अच्छे से सिक गए हैं तो अब मैं इसे प्लेट में निकाल लूँगी। ये देखिए।
आज की पालक की अप्पे की रेसिपी अगर आपको पसंद आई है तो लाइक कर दें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Bye and take care.